मंगलवार देरराज शहर के सिविल लाइन थाने के पास खंडवा की ओर जा रहे एक रेट से भरे डंफर के टायरों में अचानक आग लग गई जिस पर पुलिस कर्मियों की मदद से काबू पाया गया मिली जानकारी के अनुसार डंफर क्रमांक MP47 H7077 जो की खिरकिया के किसी मुकेस मालविया का होना बताया जा रहा है रात करीब साबक 12 बजे के आसपास खंडवा की ओर जा रहा था इसी दोरान टायर में आचानक आग की चिंगारी आने से टायर में लग गई आग इसी दोरान ट्रक चालक ने बस्ती से बाहर ले जा कर आग को बुझाने का प्लैन किया लेकिन सिविल लाइन थाने के पास पहुँच के चारो टायर में आग भड़क गई जहां उसने सड़क किनारे लगे ट्यूब बेल की मदद से आग पर काबू के लिए डंफर को रोका पर भी सूशना दी गई थी जिसे रात्री गस्त कर रहे उप निरिक्षक संतोस रगवन शी आरक्षक प्रदीप मालविया सैनिक संतोस ओजह भी मौजूद रहे जहां सभी ने तातपरता दिखाते हुए फायर बिगेट को बुला कर डंफर में लगी आग पर काबू कर बड सर्व सुविधायों नेशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अग कैंसर का सफलोग चार और ऑपरेशन की सुविधा उपलग्थ है हमारे यहां मिल रहा है आयशमान भारत निरामय योजना का लाप आयशमान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडी क्लेम की सुविधा उपलग्थ है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के त्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलग्थ है नैशनल हॉस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के त्वारा उपलग्थ करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9-6-9-1-2-8-8-5-6-0 पर या फिर संपर्क करें 7-5-6-8-3-1-5-5-1 पर हमारा पता है नैशनल हॉस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 0-7-6-2-3-5-9-9-7-4 पर या फिर संपर्क करें 8-6-0-2-8-8-5-9-9-0 पर